सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? तो स्वागत है मेरे चैनल में। तो गाइस, आज का जो टॉपिक है ना, वो बहुत ही अजीब सा टॉपिक है। बहुत लोगों का मेरे पास मैसेज ये आ रहा है कि मैंने आईएसए एग्रीमेंट साइन कर ली है, बट अब मेरे को विड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले तो एक बात बता देते हैं इन लोगों को, गाइस, अगर आप लोग को पता नहीं होता है ना पूरा चीज़, तो अच्छे से पहले पता कर लो आईएसए एग्रीमेंट साइन करने से पहले, ठीक है? उसके बाद ही साइन करो। ऐसे साइन करोगे फिर विड्रॉ करोगे, साइन करोगे विड्रॉ, ऐसे नहीं होता। वो लोग बंद कर देंगे ऐसे करने से पहले, ठीक है? और आप लोग पे एक लीगल केस भी कर सकते हैं। ऐसा तो ऐसे एग्रीमेंट में नहीं लिखा है कि आप ऐसे एग्रीमेंट साइन करो तुरंत कैंसिल करो, तो प्रॉब्लम में आ सकते हो। तो इसीलिए ऐसे एग्रीमेंट को साइन करने से पहले अच्छे से देखा करो कि क्या है नहीं है, उससे पहले पता कर लो कि कितने पैसे लगेंगे, क्या लगेंगे। मैंने तो सारा वीडियोस बना रखा है इस सीरीज़ पे, पहले वो सारी वीडियोस देख लो, उसके बाद ही ऐसे एग्रीमेंट साइन करने के लिए जाओ, ठीक है? और हाँ, अगर साइन कर लिए और आज ही विड्रॉ करना है तो सबसे पहले देखो कि किन लोगों ने आपको बोला है आईएसए एग्रीमेंट को साइन करने के लिए। क्योंकि एक्चुअली होता क्या है, Newton school से एक मेंबर आते हैं जो कि आईएसए एग्रीमेंट टीम के होते हैं, और वो लोग कॉल करके आपको समझाते हैं कि कैसे साइन करना है, ठीक है? ये बात हो गई, क्योंकि उन लोग लिंक भेजते हैं, आप उस लिंक से जा कर के साइन करते हो। अब यहाँ पे मेरे पास एक क्वेश्चन आया कि मैंने आ, मुझे किसी ने कॉल नहीं किया और आ, मैंने खुद से ही साइन कर लिया। तो आप उस केस में क्या कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैं एक ईमेल आईडी और एक कॉन्टैक्ट नंबर दे दूँगा, आप उस पर कांटेक्ट करो और बोलो कि मेरे को ऐसे एग्रीमेंट विड्रॉ करवानी है, ठीक है? क्योंकि ऐसा तो बहुत कम केस होता है कि खुद से आप ऐसे एग्रीमेंट साइन कर लोगे। कोई ना कोई तो आपको ज़रूर बोलेगा कि <laughs> कैसे साइन करना है, लेकिन आप खुद से कैसे साइन किए हो, अगर आप लोग मेरे को Instagram पे डीएम कर सकते हो, जिनकी भी ये डॉट्स है, ठीक है, कि मैंने खुद से कर ली है और किसी ने कोई हेल्प नहीं किया, मैंने खुद से की है, तो कैसे की है, वो सारी बातें आपको Instagram पे मुझे बतानी है। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर यहाँ पॉपअप भी हो रहा होगा, ठीक है? तो मैं देखूंगा एक बार, और मैं डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दे रहा हूँ। उम्मीद कम है कि इस पर कॉल करके आप बता दोगे, क्योंकि हर एक स्टूडेंट का एक ग्रुप मतलब बना हुआ होता है उस मेंबर के पास कि आप इस मेंबर को इतने स्टूडेंट का आईएसए एग्रीमेंट साइन करवाना है। तो आपका पता नहीं कौन से मेंबर के पास आपका नंबर होगा, तो इसीलिए आ, मैं जो नंबर दूंगा तो उस पर आप ये मत बोलना कि हंड्रेड परसेंट श्योर इस पर हो जाएगा आपका काम। आप सबसे पहले या तो अपना मेल चेक करो, वहाँ पे आपको आईएसए एग्रीमेंट साइन करने से रिलेटेड कुछ ईमेल्स आपको आई होंगी Newton school की तरफ से, या फिर आपको एक कॉल ज़रूर आया होगा, ठीक है?
आप ये दोनों चीज़ सर्च करो और मेरे को बताओ, या फिर आपको अगर कोई भी मेल आया ना तो मेल पे अगर नंबर आपको मिल जाता है तो तुरंत कॉल करो उस पर, या फिर मेल को रिप्लाई बैक कर दो, ठीक है, कि मेरे को नहीं करना, मेरे को विड्रॉ करना है, ठीक है। जितना जल्दी हो सके ये एक्शन लो आप, क्योंकि उनका काम हो गया है, अब आपको काम करना है, ठीक है। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम होता है तो आप नीचे कमेंट भी कर सकते हो और मेरे को Instagram पे मैसेज भी कर सकते हो, हम देख लेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट डाउट आया मेरे पास कि आ, हम बिगनर हैं, एब्सोल्यूट बिगनर है, इससे पहले हमने कोडिंग नहीं कर रखी है, क्या हम Newton school में ज्वाइन कर सकते हैं? बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन आपको Newton school में ज्वाइन करने से पहले कुछ ना कुछ तो बेसिक ज़रूर पता होना चाहिए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आओगे तो आपको सब टाइप के बच्चे होते हैं ना यहाँ पे, तो आपके हिसाब से वो पूरा जीरो से तो नहीं पढ़ाएंगे, कुछ ये एज्यूम करके चलेंगे कि आपको बेसिक आती है। तो ठीक है, मैं रिकमेंड करूँगा कि आप यूट्यूब पे जाओ, अच्छे अच्छे वीडियोज़ के प्लेलिस्ट बने हुए प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के, कुछ बेसिक उसका सीख लो, ठीक है। और अगर कुछ सीख लोगे तो आपको इजी होगा आगे क्लास को समझने में, अगर आप ज्वाइन करना ही चाहते हो, आप डिसाइड कर लिए हो तो, ठीक है। और गाइस फर्स्ट ईयर वाले ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। फर्स्ट ईयर मतलब फर्स्ट सेम से एक बच्चे ने मैसेज किया है कि क्या मैं ज्वाइन कर सकता हूँ। भाई आप ज्वाइन कर सकते हो, आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है तो, लेकिन आप, आप ही बताओ, जब तक आप सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में नहीं जाते तब तक आपको कोई कंपनी क्यों लेगी? हाँ, आप तो एकदम पूरा मतलब फ्रेशर्स से भी जीरो लेवल पे हो और आपको कोडिंग भी नहीं आती। उन लोगों को लिया जाता है जो कोडिंग में बहुत पागल होते हैं, मतलब बहुत एक्स्ट्रा लेवल के कोडर होते हैं। अगर वो फर्स्ट ईयर मतलब first sem second sem second year में है तो उन लोगों का चांस ज़्यादा बनता है। और आप अगर बेसिक आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं आती है तो चांसेस कम है। क्यों? क्योंकि Newton school आपको छः महीने की ट्रेनिंग देती है बस। छः महीने के बाद वो लोग आपको जॉब लगाना शुरू कर देगी। और बहुत सारे कंपनी का क्राइटेरिया होता है कि आप ग्रेजुएट रहो या फिर आप लास्ट ईयर में हो, तभी वो कंपनी आपको हायर करेगी, नहीं तो नहीं करेगी, ठीक है। तो इसीलिए हम ये कहेंगे कि अभी सबसे पहले आप लोग कोडिंग पे ध्यान दो। अगर फर्स्ट ईयर से हो तो जितना ज़्यादा आप कोड कर सकते हो, कॉम्पिटिटिव कोडिंग स्टार्ट कर दो, बेसिक सीखो, यूट्यूब से सीखो। अगर आपके कॉलेज में सिखाया जा रहा तो और भी अच्छी बात है, नहीं तो यूट्यूब और ओपन सोर्स बहुत भी है। मैं आगे भी एक्सप्लोर करूँगा कुछ कोर्सेस आप लोगों के साथ, इसीलिए चैनल में बने रहो। अगर आप चैनल पे न्यू हो, क्योंकि इस चैनल पे इस तरीके के content, tech related content, job related update डालते रहते हैं, जो कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। तो इसीलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चाहिए इस तरीके के अपडेट के लिए, ठीक है गाइज। और भी अगर आप लोगों को क्वेरीज है तो इसी तरीके से भेजते रहो ताकि हम आगे और भी वीडियो बना सके इस टॉपिक पे।
और अगर आपका क्वेरीज इस वीडियो में सॉल्व नहीं हुआ है तो आप मुझे Instagram पे डीएम्स कर सकते हो, ठीक है। डीएम ही करना क्योंकि कमेंट बहुत कम सीन होता और इस पर उतना रिप्लाई नहीं कर पा रहे। डीएम कर देना, मैं Instagram पे आपको अच्छे से समझाता हूँ। और जितने लोगों का की मैंने हेल्प करी है आप उनसे पूछ सकते हो, ठीक है। और मैं जितना जल्दी हो सका उतना जल्दी रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए सबका खैर। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दूसरे लोग को भी रिकमेंड कीजिएगा ये वीडियो जिनको Newton school के बारे में जानना है और ISA एग्रीमेंट के बारे में जानना है, तो ज़रूर रिकमेंड करिए ये वीडियो और चैनल को भी सब्सक्राइब करवाइए, ठीक है। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय।